उत्यप्रदेश की गाजिपूर सीट हमेशा से ही लोकसभा और वधानसभा चुनाफ में सुर्खियों में रही है और इस बार मुखतार अंसारी की मौत के बाद कहना होगा अब तो पूरे देश की नजर गाजिपूर की सीट पर ही टिकी हुई है इंडिया गडबंधन की तरफ से इस समाजवादी पाची ने पहले ही मुखतार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी को यहां से चुनावी मैदान में उतार दिया है हालंकि अभी तक बीजिपी ने इस सीट पर अपने प्रतियाश्री के नाम का एलान नहीं किया है वैसे प्रतियाश्री के नाम की चर्चुआएं लगातार ज़ा रही है ये भी कहा ज़ा रहा है कि सुहिल देव भारते समाजपाटी के सिंबल पर घाजिपूर की सीट से प्रतियाश्री उतारा जो सकता है बता दें कि मुखतार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी बस्पा के सिंबल पर घाजिपूर से चुनाव जीते थे यहां तक कि 2022 विधन सभा चुनाव में भी घाजिपूर की सीट पर बीजपी के खाते में एक भी सीट नहीं आ सकी इसके अलावा घाजिपूर के शृत्र में चर्चृत नाम अंसारी परिवार में मुखतार अंसारी की मौत के बाद से एक सहनुभूती लहर का भी दावा राजुनितिक वशिरशग्यों की तरफ से किया जा रहा है इनी सब के बीच बीजपी के तरफ से अभी तक प्रतियार्शियों के नाम का एलान ना करना भी सपा का घाजिपूर के सीट पर होसला बुलंद कर रहा है वैसे बीजपी के नेताओं का कहना है कि बीजपी सोच समझ कर यहाँ पर उमिदवार का एलान करेगी राजुनेतिक जानकारों की माने तो घाजिपूर की सीट पर वीजपी एक ऐसे चहरे को चुनावी मैदान में उतारना चाहती है जो सीधे तोर पर अंसारी छवी को तक कर दे सके दूसी तरफ वीजपी के ही सयोगी दल सुभा सपा के प्रमुक ओम प्रकाश राजबर ने यहां तक दावा कर दिया है कि वो प्रूरवांचल के बहु बली चहरे के तोर पर पहचाने जाने वाले विजजेश सिंग को यहां से टिकट देने के लिए बिलकुल तयार है अभी तक पाठी के दरफ से किसी भी प्रतियाश्य के टिकट को लेकर कोई भी आधिकारी घोशना नहीं की गई है लेकिन यह माना जा रहा है किस बार मुखतार अंसारी की मौत के बाद गाज़िपूर में अंसारी परिवार के लिए सहनुभूती की लहर भी है वैसे देखन होगा किस बार गाज़िपूर के चुनावी मुकाबले में बीज़िपी अंसारी परिवार को शुकस्त देने में काम्याब हो पाती है या नहीं